हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel computer and technical education में। दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं बीए का private form first year, second year, third year का आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपकी वीडियो हाई रेशियो में नहीं चल रही है, वर्ड आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो उसका रेशियो 360 कर लेंगे तो आपको समझ में आएगा। जैसा कि दोस्तों आपने देखा State University, यहाँ पे मैंने सर्च किया तो जो कि यहाँ पे प्रयागराज डॉट इन इलाहाबाद का यहाँ पे एक फीचर ओपन हो गया है, जो कि यहाँ पे पेज है जहाँ से आप अप्लाई करेंगे फॉर्म। अपने गूगल में, लैपटॉप में या मोबाइल में जहाँ से भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पर जब आप क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपका पेज यहाँ पे ओपन होकर दिखाई देता है। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि काफ़ी सारा इसमें दिया गया है, click to student examination form और सेमेस्टर, सेमेस्टर है आपका, प्राइवेट फॉर्म है, रेगुलर फॉर्म है, बैक पेपर है, तो सारी डिटेल यहाँ से दोस्तों State University यानी बी कॉम है आपका, जो बीए है आपका, बीएससी है, सारा कुछ यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे जो भी देख सकते हैं न्यू फीचर आया हुआ है एक दो दिन पहले ही। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि BA private form अपने मोबाइल से आप प्राइवेट में कैसे भर सकते हैं। मात्र इसका एप्लीकेशन शुल्क पंद्रह सौ रुपये लगता है और payment proof भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो जैसे कि मैंने प्राइवेट फॉर्म पे क्लिक किया यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका जो सेकेंड ईयर है या थर्ड ईयर, तो जो भी है दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। फर्स्ट ईयर में थोड़ा दिक्कत होती है दोस्तों भरने में, क्योंकि उसमें काफ़ी सारा डेटा होता है, but second year third year में मात्र आप दो से तीन मिनट में इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे कोर्स टाइप में अंडर ग्रेजुएट फैक्चुअलिटी में आर्ट्स कर लेंगे या कॉमर्स है तो कॉमर्स कर लेंगे। क्लास यहाँ पे मेरी बीए पार्ट थ्री है तो मैं इसको थ्री कर लेता हूँ, थर्ड ईयर। रोल नंबर आप टाइप करेंगे, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का वही सेम रहता है, first year second year third year का तीनों का रोल नंबर दोस्तों आपका सेम ही रहेगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपना रोल नंबर दे दिया। उसके बाद नीचे आप यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपनी फिल कर देंगे, जो भी है आपकी डेट ऑफ बर्थ वो सही सही टाइप करेंगे दोस्तों। जब आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे जो आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो आपका पेज वहाँ पे ओपन होके दिखाई देगा। अगर गलत रहेगा कुछ भी दोस्तों तो वो आपका ओपन नहीं होगा। डेट ऑफ बर्थ दोस्तों जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ, जो है मेरी डेट ऑफ बर्थ वो टाइप करूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कई आपका पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ से आपको सब्जेक्ट चुनना होगा। थर्ड ईयर है जैसे दोस्तों तो उसमें आपको थ्री सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट आपको छोड़ना पड़ता है, तो आप टू सब्जेक्ट को लेना पड़ता है। तो जो भी सब्जेक्ट है वो आप पह-, पहले से सुनिश्चित किए रहें दोस्तों, तभी आप बहुत ही आसानी पूर्वक इसको अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पे दोस्तों कंटिन्यू कर देता हूँ। तो कंटिन्यू करने पे दोस्तों आपका पेज यहाँ पे सर्च करेगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होके दिखाई देगा। दोस्तों अगर आपको वर्ड नहीं समझ में आ रहा है तो जो हाई रेशियो इसकी लो क्वालिटी है इसको आप चार चार सौ चालीस पी कर सकते हैं या सात सौ बीस पी कर लेंगे तो आपको वर्ड जो भी है साफ साफ दिखाई देगा यहाँ पे। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं इसकी डिटेल आप पूरी पढ़ेंगे। जैसे कि यहाँ पे जो भी है स्टूडेंट उसका नाम दिया गया है, father name, mother name, date of birth, email ID, phone number, ज़िला कौन सा है, विलेज, उसकी एड्रेस की पूरी डिटेल यहाँ पे दी गई है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों रोल नंबर दिया गया है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का, बीए पार्ट यानी हमारा थ्री है तो मैं थ्री करता हूँ। उसके बाद मैंने कितना मार्क प्राप्त किया है सेकंड ईयर में वो भी यहाँ पे दिखा रहा है, और पूर्णांक कितना है, टोटल मार्क वो भी दिखा रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चॉइस फाइल, चॉइस फाइल यानी सिग्नेचर की और जो फोटो है आपकी वो भी आप चेंज कर सकते हैं अगर करना हो तो, नहीं तो रहने देंगे। जब दोस्तों ये हो जाता है तो मैं इसको एक बार ओके कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे सब्जेक्ट चुनने का मौका मिलता है, जो कि आप कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पे छोड़ना चाहते हैं, ड्रॉप करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे संस्कृत छोड़ना चाहता हूँ तो मैं इसको ड्रॉप कर रहा हूँ, इस पर क्लिक करूँगा एक बार। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद ये पेज फिर से ओपन हो गया। अब मेरा सब्जेक्ट कौन सा है वो दिखाई दे रहा है यहाँ पे नीचे, हिंदी लिटरेचर, और उसके बाद यहाँ पे सोशियोलॉजी जो कि यहाँ पे मैंने लिया हुआ है। इसका टोटली दोस्तों छः पेपर होगा, यानी तीन हिंदी का, तीन सोशियोलॉजी का, समाजशास्त्र। तो ये दोनों मैंने छः सब्जेक्ट यहाँ पे एडजस्ट कर लिया। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पे फ़ोटो अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे राइट साइड में देखेंगे तो बैक है और सेव है। तो मैं यहाँ पे सेव पर क्लिक करता हूँ और ओके करता हूँ तो यहाँ पे मेरा पेमेंट का ऑप्शन आएगा, जो कि यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट अपने एटीएम से, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से कटा सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों स्टूडेंट की डिटेल दिखाई दे रही है, जो कि इस प्रकार से है, पंद्रह सौ रुपये यहाँ पे ऑनलाइन कटेगा। उसके बाद पे ऑनलाइन पेमेंट, तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करूँगा पे ऑनलाइन पेमेंट पे। ये योर एप्लीकेशन नंबर, इसको दोस्तों अपने नोटबुक में टाइप कर लेंगे, क्योंकि इसी से आपका एडमिट कार्ड यहाँ पे आप प्रिंट करेंगे। तो ये ज़रूर आप टाइप किए रहें या तो स्क्रीनशॉट ले लें। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे ये टाइप कर देता हूँ। उसके बाद देख सकते हैं आपका पेमेंट का ऑप्शन आ गया है। तो जो भी है आपका debit card, credit card, H D F C bank का क्रेडिट कार्ड, तो यहाँ पे मेरा अदर देन जो है बैंक डेबिट कार्ड है, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ अदर देन डेबिट कार्ड। उसके बाद दोस्तों जो भी है कार्ड का नंबर यानी नेम जो है उसका, वो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा, जैसे कि उस कार्ड का नाम है दोस्तों, मैं नाम टाइप करूँगा दोस्तों। उसके बाद कार्ड नंबर जो सोलह अंक का होता है वो टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कार्ड एक्सपायरी यानी जो एक्सपायर मंथ है, उसके बाद सीवीवी उसकी डाल देंगे। उसके बाद मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपका पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुली ले लेगा। जैसे कि दोस्तों मेक पेमेंट पे क्लिक करते हैं तो मेक पेमेंट पे दोस्तों क्लिक करने से पहले आप ध्यान देंगे जो आपका एप्लीकेशन नंबर है वो आप टाइप किए रहे हैं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे ओटीपी आ गई है मेरी, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने सबमिट किया। अब उसके बाद अपने मोबाइल में देखेंगे जो ओटीपी आई हुई है उसको आप यहाँ पे फिल करेंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। आपका फाइनली बीए प्राइवेट का फॉर्म फिल हो जाएगा और इससे ही आपका एडमिट कार्ड निकाल के आपको सिर्फ पेपर देने जाना होता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं फ्रेंड्स। जैसा कि दोस्तों ये आपका कंप्लीट प्रोसेस हो गया है।
ये दोस्तों देख सकते हैं सक्सेस, यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली दिखा रहा है। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, रोल नंबर अपना टाइप करेंगे और डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे। आप अपना एप्लीकेशन देख सकते हैं कि क्या है हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर, जिससे कि आप एडमिट कार्ड प्रिंट कर सकते हैं। और साथ ही कभी भी अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर भूल जाते हैं तो अपने रोल नंबर के द्वारा, डेट ऑफ बर्थ के द्वारा फिर से थर्ड ईयर का, सेकेंड ईयर का रजिस्ट्रेशन कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ये भी आप यहाँ पे स्टेटस में आकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करके सबमिट करता हूँ तो आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है। मेरा रजिस्ट्रेशन थर्ड ईयर का है, ये देख सकते हैं, नाम देख सकते हैं, पंद्रह सौ रुपये पे हो गया सक्सेसफुली। तो यहाँ पे आपका प्रिंट देख सकते हैं, प्रिंट एप्लीकेशन। तो मैं इसको प्रिंट कर लेता हूँ क्योंकि जब एडमिट कार्ड निकलेगा तब इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी। सो फ्रेंड्स, आपने जाना BA private form kaise bhare सकते हैं, तो ये आप देख सकते हैं, इसको और प्रिंट कर सकते हैं। मैं प्रिंट कर लेता हूँ, इसकी जानकारी आप सेव रखें। सो फ्रेंड्स, आपने जाना कि कैसे BA private form fill कर सकते हैं। इसी प्रकार से नई नई जानकारी पाने के लिए, गवर्नमेंट जॉब से संबंधित जानकारी पाने के लिए चैनल पर बने रहें। और चैनल पर नए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें। अगर दोस्तों आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। इसी प्रकार की नई नई वीडियो, नई नई ट्रिक्स आपके लिए लेके आता रहूँगा। वॉच करने के लिए दोस्तों धन्यवाद।